नमस्कार, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है, आज हम करेंगे निर्वाणम मुद्रा एलर्जी की समस्या होने पर ये मुद्रा वीशेश लाबकारी होती है, इससे सभी प्रकार की एलर्जी दूर हो जाती है निर्वाण मुद्रा को करने के लिए पहले आप आराम से किसी आसन में बैठ जाएं फिर बाएं हाथ पर दाएं हाथ को रखें उंगलियों को आपस में गूत कर दोनों हाथ अपनी तरफ से खुमाएं और फिर दोनों तरजनी उंगलियों को सीधे कान के पास ले कर आएं इस तरह मुद्रा का भ्यास प्रति दिन करने से ऐलर्जी की रोग से जल दिलाब होता है आपको बता दें कि तवचा रोग, खाज खुजली, एक्जिमा, सफेद ताक, फोड़े फुनसी, शीत पित, बुखार आदे उत्पर न होना अलर्जी की लक्षण है अलर्जी में अकसर तवचा सूख जाती है, नसे कमजोर पड़ जाती है, तवचा का रंग बदल जाता है तथा शरीर सूज कर भारी हो जाता है दिल में बेचानी सी होती है और तवचा में खुजली होती रहती है ऐसे रोग्यों को गर्मी में बार-बार प्यास लगती है, खाने में कुछ अच्छा नहीं लगता और उल्टी आदी की शकायत होती है चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर अलर्जी होती कैसे है देसल खाने पीने की चीजों के प्रती समवेदन शीलता होने की कारण या किसी अन्य परिशानी की कारण यदि शरीर में कोई प्रतिक्रिया होती है तो उसे अलर्जी कहते हैं शरीर पर होने वाले आम प्रतिक्रियां इस प्रकार हैं जैसे अस्थमा, नाक किसूजन, एक्सिमा, शरीर पर दाग धबे निकलाना, आधी सीसी का दर्द, पार्चन संबंदी विकार भी अलर्जी के उधारन है तो फिर ऐसी प्रॉब्लम को ऐसी अलर्जी को दूर करने के लिए आप आज से ही निर्वान मुद्रा का भ्यास जरूर करें और अपने जीवन से अलर्जी को हमेशा हमेशा के लिए खत्म करें उम्मीद करते हैं निर्माण मुद्रा का भ्यास आप जरूर करेंगे और एलेजिकी प्रॉब्लम से निजाद पाएंगे बहुत जल्द मिलेंगे किसी ऐसी ही विशेश मुद्रा के साथ फलाल अभी के लिए बोल्ड स्काई में बस इतना ही